बिस्मिल्य रख्माली रहीम असलामलीकम नजरीनिकराम जीम न्यूस की प्लेटफार्म से पेश किया जाने वाले प्रोग्राम मैं हूँ आपकी मेस बांड ओपन तरस मलिक आज हम अपने चैनल की वसादत से आपको दिखाएंगे कि सियासताम किस तरह से अफट करते हैं और से डिफिकल्ट होता है जैसे कि आप जानते हैं कि अज़ाद कश्मीर के अलेक्शन में सिरुफ एक दिन बाकी है किस तरह से अफट करते हैं सियासताम किस तरह से ये फिल्ड वर्क करते हैं इनकी कंपेंग कैसे होती है ये सब हम डिसकस करेंगे आपके साथ आज हम मजूद ह देरा हाजी चोधरी मुहम्मद यूनस पर और हमारे साथ मजूद हैं टांडा का एक उबरता हुआ सितारा जिन्होंने अपना मकदर आप लिखा मारूफ समाजी सियासी शैसियत बेबाक ना डर नवजवानी दिलों की दर्तर चोधरी जिशान यूनस टांडा साथ जो जमू कंपेन काईसा बने हैं मुझे हैला tat का मोका दिया है कंपेन तो हम मैं जी जो कंपेन है ओर 20 साल से शिरूए आज तो ए toc ऐल्या बलकुल करीब एक दिन बाकी है तो आज अलहम्दुलिल्ल्ह हमने अच्छी कंपेन की ति इसका रिजल्ट भी इन्शाला है प्हु आज जो म nghे जलसा होने जारा है जिसमें इमारे गुजरात की चादत आरही है इंशालला हमारे पूरे अलके का यह सबसे बड़ा जलसा होगा इंशालला कम्पेंड मारे कम्प्लीट है वोटर मारे मुटमेन है लोग मुझसे मभबत करते हैं इंशालला विक्ट्री शेयर किया है 25 जिलाई को इंशालला शेयर की जीट होगा तो आप जरा लोगों को उनको बताएं किया मशक्कलात करने के बाद आप लोग बरसर इक्तदार आते हैं यह की इन पहले जितने भी मैंने देखे हैं सारे मीदवार वो अलके में टाइम नहीं दे पाते नहीं दे सकते इसी वज़ा से लोग मुझसे मभबत कर रहे हैं मैं उनके दरम्यान मजूद रहूंगा इंशालला ताला मेरे लोगों से रापते हैं मैं लोगों में मजूद और इन्शालला हमेशा से उनके साथ रहूंगा उनमें मजूद रहूंगा इन्शालला ताला नजीन जैसार के एक determination है जिशान यूनस टांडा साब का तो बहुत बड़ी बात है वाकी सियास्तदानों की जिंदगी में केरियर बनाते बनाते कफी मुश्कलात जो हैं वह से कर है उसमें किस कदर जोग है एफट की जरूरत होती है तो आईए आप हमारे साथ चलें जी तो नास्रीन जिस तरह से हम आपको बता रहे थे कि आज हम चोदरी जिशान यूनस्टांडा की टोटल कंपेंड आपको दिखाएंगे जहां-जहां उनके मिटिंग्स हैं जहां-जहां हम आपको दिखाते जाएंगे तो आज हम पूछते हैं चोदरी साब से कहां-जहां उनका ये आज का शेडूल है स्सामलीकम मूह आपको आपको पूछता नागर हम जएक दोलतानगर में एक हुआजिए मीटिंग ये चंडाला में उसके बाद किल्स लाम नगर में मारा पीके कट है सब्सके बाद जो ग्रइंड जल्सारी सभी एंग पैरों आज हम जा आएज हमारी क्यादत आएगी उदर कि अगर मकाबले की बात हो तो एक तरफ चोदरी अकबर इबराहीम है जिनको मजूदा हकुमत भी और काफ लिग भी स्पोर्ट कर रही है और एक तरफ आप हैं जो प्या मेलन के वरपूर दबंग किसम के अप्टिव मैं हैं आप मुझे बताइए कि आपको मकाबला कैसे नजर आप आपके के नजरियात हैं देखेजी कंपेड़ वो जो मेरे महालव मीदवार हैं वो भी साल के लेक्शन लड़ रहे हैं बिल्कुल सही है मेरा यह पहला लेक्शन है लोगों की मभथ लोगों की चाहत लोगों का प्यार जो लोग मेरी उस्ताफदाई कर रहे हैं इंशाल कर रहे हैं अपनी मर्दी के जो टीचर्स हैं उनकी ड्यूटियां लगाई हैं दूसरी तरफ लोगों की महबत लोगों का प्यार इंशाला जीत लोगों के प्यार की होगी लोगों के वोट की ताकत की जीत होगी वो जीत इंशाला ताला शेर की जीत होगी वो जीत इंशाला आप मुनहर्फ हो गए और आप जो हैं मुस्लिम लिग नून के अमीदवार हैं मेले के तो आप उनके बारे में क्या कहेंगे देखें जबैर साब मेरे अबू के दोस्ट से उन्हें सारी जिम्गी कट्टी कुजारी है मेरे लिगे बड़े कापले काम हैं मैं उनकी इज़त करता हूँ हमारे नदरियात का लगद हुए हैं उनसे मारी जो सियासत का मेरी अमली सियासत का जोगाद है मुझे खुशी है मुझे फखर है कि मैंने पाकिस्तान मुस्लिम लिग नून से अपना अमली सियासत का अगाज कि और इन्शाला ताला पाकिस्तान मुसलम लीग नून ही वह जमाथ है जो मुलक में तरक्य और कुछ हाली को लेकर आ सकती है जासे मारे मोटरवेज हैं, लग्याती स्कीमें हैं, पैसान के लिए सस्ती खादें हैं ट्रैक्टर जैसे कसानों के मिले हैं, हमारे नोजवानों की जो लाप Broken Cakeversion मिलीै, नौजवानों को मारइक पे नक्रिया मिली calculation अमनोमान की सूरत आला है, ये सिरफ पाकस्तान-मसलम लीग नून की गवर्मेटी कर सकी है. और इंशालला आएंदा दोर फिर पाकस्तान-मसलम लीग नून का दोर आई है, इंशालला. अच्छा मुझे ये बताईए चुछ सब के आपका जो थाना टांडा है इसकी क्या पोजिशन है क्योंकि अगर बात वजीरबाद की हो तो हम जो जिन्मी एलेक्शन है उसमें तक्रीबन लाइब अब्जब्रेशन देख चुके हैं कि वहाँ प्रिया मेलन के अलावा किसी जमा मुकामी मीदवार थे पिछले जितने भी लेक्शन में देखिया हैं दो थीन उन में पिछले सिरफ टांडा में एक ही मीदवार होने की वज़ाद से पूरा लेक्शन जो ठाने टांडे का था वो बन चागट था लोग ना चाहते हुए भी उनको वोड़ करते हैं वह सिरफ अब पिछले से लिए कि वो सिरफ टांडे का है जिए मारा मुकामी मीदवार है आज अलहम दोलिल्लह लोग उसे पूरी तरह मुस्तरद कर चुके हैं लोग चाहते हैं को न्याचेरा आए इंशाला ताला आज मैं लोगों के सामने हो मेरा करदार मेरी सारी जिंगी मैंने नत जो मारि लोगों के साथ परताओ था मेरा और हम आज इंशाला 25 जो बड़ैंड पूर्फर में ल हमें और रिटर्न मिलेगा जो लोगों की हमने दिम् Sun leg जो घरीब का हमें साहति उम्र्न का साहतिक है मारी फैंली ने मारे बज्जरगों ने अज़ आज वह打 она हमें मिले मीं ए तो सब आपको क्या लगता है कि एक तरफ पीमलन के जो वोटर हैं और उनका एक वोट बड़ा नारा है वोट को जद दो और एक तरफ आपके शक्सी मेनत है जो आपके वालेद आपके दादा या आपका खानदानी वतीरा रहा है तो आपको क्या लगता है कि आपके हलका या ट जासियत का वोट है वो भी मजद है इन्शाला ताला ये दोन वोट मिल के ही जो जीत होगी वो इन्शाला ताला शेयर की होगी और पाकस्तान मुसलिम लीग नून की होगी यूद का एक बोट बड़ा करदार है आपके साथ और बहुत मुखबत है उनको एक यंग जनरेशन का साथ जो है ये काम्याबी का बहुत बड़ा प्रूफ होता है तो एक तरफ जो है कुछ ने चेहे भी हैं जो स्यासत से मंसलिक नहीं हैं जिस तरह से आपका फर्स्ट एलेक्शन है इसी तरह से वो आपके स्पोर्टर हैं आप जोस्त नौजवान ऐसे ऐसे मेरे साथ हैं जिन्होंने सारी जिन्गी ना किसी से वोट मंगए ना कोई लेक्शन कंटेस्ट की है वो लोग मेरी कम पे इंचला रहे हैं इंशाला ताला मैंने लोगों को मजीद शौर दिया है उसे लोग बाश़ूर है मैंने मजीद उनको मवाल प्मबब दी है मैंने जिसको भी मेरे कलास फैलोज हैं घमिरी कमप्याइं चला रहे हैं मेरे दोस्माब मेरी कमप्याइं चला रहे हैं मेरे ऐसे ऐसे गाउं हैं जिन में वन साइड़ सारी जिन्गी पाकिस्तान की 75 साला तरीफ में ऐसे गाउं हैं जो सारी जिन्गी वो जितने भी लेक्षिन आए हैं उन्हें कठे वोट कास्ट नहीं किया मैं आपको ऐसे गाउं उता सकता हूं तुमने इस तफ़ा वन साइड़ेड फैसला किया है कि हमने सारे गाउने को ठाओ के सिर्फ जिशान को वोड करना है सर आप मुझे बताएं कि मुझे लगता है कि अगर डिस्टी गुजराद के मरकज की बात की जाए तो मकाबला सिर्फ अकबर इवराहीम का या आपका नहीं रहा एक तरफ चोधरी ब्रादरान है और एक तरफ नवाब जदकान है और कोटला में एक बहुत बड़ा नाम जो है चोधियाबत रजा साब है तो मकाबला कुछ आप किस एंगल से देख रहे हैं आपको क्या इंटरस्टी मिलेगता कि यहां एक अमले का जमू को एलेक्शन नहीं है बलके दो बड़े ग्रूप्स का एलेक्शन है आप क्या कहेंगे इसके बारे में यह किनन यह पहली दफा हुआ है कि जो मारा जो कश्मीर का अलेक्शन है पहले इसमें इतनी ज्यादा गहमा गहमी इतना शोरोगोल इतने लोग जनूनी यह सिर्फ पहली दफा हुआ है इसमे ko अगाह किया है कि ये इतनी टाकत रखता है, ये पाकिस्तान के लैक्शन का वोट जो है, वो हो ताकत रखता है ये मैने लोगों को बावर करवाया है। लोग निकले हैं। लोग जजबे से निकले हैं। प्यार दे रहे हैं, लोगों का जो शोक रोष है, कश्मीर का लेक्शन हमोशी से गुजर जाता है, इसलिए वो जो हमारे इदर से नमाइंदे कामजाब हो की उदर बैखते थे वो भी खमोशी से बैठ के अपना जो अधर से फंड मिलते थे वो राम से बैठ के खाते थे, इस सिर्फ कश्मीर का वोट है, वो लेकर चले जाते हैं, बाद में अपनी वो जाते हैं, इन्जॉय करते हैं, उदर ठंडे मॉल में जाते हैं, इन्शाला साला, अब लोगों की खिद्मत भी होगी, जो उदर से मिलेगा, वो इमानदारी से लोगों की इस तहली प्यार आएगा तो आपको यहां का जो टोटल एलक्शन है, यहां की कमपेंड एलक्शन और इस्पेशली रिजर्ट कैसा नज़र आ रहा है? मेन तोटली बात मीरे लिए बलकिए, पूरे अलके के लिए यहां की और प्रिल एलका ही, एक सिट महमाने है, गया जो ना दिन देख रहा है और राख देख आइए लोगों की आपका प्रमूं, पाले खेंडें एयदेर्वार any का को मिले जेख झाट एफ जलसा ना भाते साल आज उनको जानके लाले पड़े हुए हैं, उनकी गवर्मेंट भी है, लेकन फिर भी लोग उनसे नराज हैं, इसलिए नराज हैं, जो मीदवार वो लेके आए हैं, उनने लोगों की जमीनों पे कबजे की हुए हैं, उनने लोगों के साथ जैतिये की हुई हैं, लोगों पर उ ब्रिल्यू का लैक्षिन है। इस में जाद नी लाड़ा जा सकता, इन आफ चोधरी जील्शान यूनस्टांडे साब यंग होने की नाते हैं यंग धस्टर को और स्पेशली अपने जमू के जिते भी महाजरीन हैं उनके लिए एक हिदिमते खल्ग का जज़बा रखते हैं और एक पाजिटिव वियन रखते हैं तो अब मुझे लगता है कि हम उन चुके हैं दोलत नगर में जहाँ जो सब की एक मिटिंग है मिटिंग के बाद इनका अगला जो पड़ाओ है वो खारियां में है तो हम देखेंगे और साथ-साथ आपको भी बताते जाएंगे कि क्या क्या एक्टिवटीज चाल रही है और किस तरह से जो है इनकी एफट जारी है जी तो नासरीन चोदरी जिशान भीनस्टांडर साब की जो दोलत नगर में मिटिंग ही मशाला से काम याब रही और बहुत एक्टिव टीम है जो इनकी वहां वर्क कर रही है चोदरी अतीक जमान डोगा साब की यूनियन कॉंसल में या आता है और उस यूसी के चेर्मेन भी बड़ी हिद्मात पेश कर रहे हैं और इसी तरह से जो अलागा के जितने भी महाजर हैं वो सब मिलकर एफट कर रहे हैं और अमीदे वासिक है के चोदरी जिशान कांडा साब विन करेंगे तो दो चीजें जो हैं वो हमें अब्सवेशन हुई मीटिंग से जो मैं आप से साथ के साथ करती हूं कि जो पहले कैनिडेट थे चोदरी जवेद साब वो अलाके में प जब वोट लिये तो उसके बाद फिर नहीं आए जबके वो यहां से विन किये थे तो आप अपने लोगों को क्या मनशूर देना चाहते हैं देखें जी चोदरी जवेद साब ने एक लांकरम सियासत की है किश्मीर की इस तफ़ा मैंने देखा है पूरे पांच सार लोग गविंधे जब कोशी में पोंच नहीं सके जो कुछ उन की सेथ का भी मसला था कुछ उन नका जाती मामला थिजिन आप नहीं कोशश करूंगा कि मेरे जितने लोग मैं दर पी जाता हूं ये इजितने लोग कि एन रिधाना चाही मैं और इंशाआला ताला यही मेरा में माट्व है सर्फ आपके अलाका में जितने भी महाजरीन हैं उनको क्या फिसिलिटेशन दी गई है आपके महालिफ जो कैनेडेट हैं उनसे भी और आपके जो चोदरी जवेश साथ हैं तो क्या स्पोर्ट रही है महाजरीन के लिए देखें जो मारे जो पिछले मीदवरान गुजरे हैं उनका पिछले आजी जवेश साथ से उनका यही मसला था कि उनका वाम के साथ रापता नहीं था जिसकी वज़ा से आज पायटीन यह उन से टिकट लेके एक वर्कर को दीए और आज मैं आपके सामने हूँ इंशाला मैं मैं इनत करूंगा लोगों को ऐसे से भी हाज protects भाज़ के लोगों के जो भी मसाईल हैं हमारे कशμीर के अजाद कश्मीर की गवर्मेंट से जो पंड मिलते हैं जो मारे नोकरिय नोकरिय के कोटे हैं मैं उने पर साथ ऑन भात करूंगा पिछले जो मारे मीदवार थे उनोंने सिर्फ बंदर बांट किई है। जो मारा मछालफ कैनिडेट है। उसने अपने सेक्टरी के जरी जरी उधर जो डोमिशल बनता है। जो मारे माजरीन का जिसकी वजह से हम उधर नोकरियां ले सकते हैं। पांच-पांच हजार जो फीस रखी हुई थी, उसको मुश्कल एक तरीका बनाया है, ये बड़ा मसला था हमारे दोस्तों को, मैं इंशालला ताला इस पर भी पूरी आफट करूँगा, पूरी कोशिश करूँगा, कि लोगों का ये जो डॉमिसाल का मसला ये ज्यादा से ज्य निशन है, एक जो इनके पाजिटिव इंटेंशन्स हैं, वो महाजरीन की हक खुद अरादियत के लिए हैं, उनके काम के लिए हैं, उनकी वर्थ के लिए, और बहुत बड़ा इशू जो हमने ओवराल पूरे जाद किश्मिर में विजट करके भी देखा और अबजर्व भी क वो यही रहा कि लोगों को हमेशा जमीन के और बाकी काफी इशू रहें, ज्यालतर लोगों को जाब्स के मिसाइल रहें कि काफी लोग जो है, वो काफी एजुकेटिट होने के बना पर इदर उदर दक्के खा रहें, लेकिन उनके लिए कोई ऐसी फिसलिटेशन नहीं है, ज जंड़ा जंडवाला में जो छोड़ी जिशान यूनस साब की मिटंग ए, उसके बाद इंशाला फिर आपसे मुलापल करने हैं, जितुनासरीन, ज़्वाली जंडवाला में पढ़ाओ था, यह मलक यकूब साब के गपर था, जो महाजर हैं तो अभी हम छोड़ी तीर साब और इनका क्या इरादा उसको किस तरह से कंप्लीट करेंगे जो सब्सक्राइब बताइए कि जो मलिक यूप साब है इनके पास कितना वोड बैंक है और किस तरह से आपके लिए ये वर्ग कर रहे हैं देखें जिस तरह हम पहले एक जगा मीटिंग किया है इधर भी हो ही मसला है कि जो राप्थे का फुटदहान है तो इंशाला मेरी पूरी कोशेश है जैसे मैं लोगों फगादा भी कार रहे हैं कि मैं इंशाला हमें कि पास पहुंचूंगा तो जो मलक साब का वोड बैंक है व बहुत कोशेश की जंडावाला में मीटिंग करने की लेकर लोगों ने उसे जगा नहीं दी और आज मेरे अलग प्यार है लोगों का साथ है जो लोग मुझे दे रहे हैं और मैं इंशाला ताला इनकी तो अपवाद पर पूरा उतरूंगा इनकी मीदों पर पूरा कास्ट होता है वो फिफटी परसांट कास्ट होते हैं फिफ्टी फाइथ परसंट जो पिछले एलक्सन में हूओ नो मीननत च्छी है लोगत पदीराएं पोष्दा लोग में हुई है के लोग हमें मभबद कर रहे हैं प्यार दे रहे हैं तो इन्शाला ताला कम जाभी शेर क है लोगों की वाद है ये खुदा ही वाद है ये एक ऐसा माहोल बना हुआ है हर जबाने जद्याम है कि एक नया बंदा आके अला का कोई खास ख़दर और करम अफदार का कि हर चोटा बड़ा बज़र्ग सब एक ही नाम ले रहे हैं तो इन्शाला ताला शेयर की फ़ता है इस अगला जो पड़ाओ है वो आपका किस जगह पे है नाजरीन को अगा करें और उसमें आपका जो एक क्या वो उसमें प्रोटेस हो रहे है या एक मीटिंग है मेरा अगला किलास लामनगर में एक कार्णर मीटिंग है शायद वो जंदा देल लोग हैं बड़े खुले दिल के म हैं शायद वो जल्सा में तबदील हो जाए है एक चोटी सी कामनर मीटिंग है वो भी मैंने बहुत मना किया उन लोगों को लेकर उनकी मदबत है मेरा आज टाइम नहीं था मेरे पास लेकर आज आफी दिन में कम कहनता तो फिर भी ना चाहता है नजरीन एक बात जो हमने चोदरी जीशान यूनस्टांडा के साथ चल कर अबजव की है हमारी अबजवेशन में ये है कि लोग इन से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं सबसे बड़ी बात होती है मुखबत और एकिदत एहतराम और इजद की अगर ये चारू चीज़ें इनसान के अंदर हूँ तो बा ये सबसे खुशान बात होती है क्योंकि इजद एहतराम मुखबत ऐसी चीज़ें हैं जिसके साथ कोई भी मैदान फता किया जा सकता है सो हम ये नहीं कहते ये तो अलापात जानते हैं कि काम्याबी किसके और जाएगी लेकिन अमीद वासिक है कि चोदरी जीशान यूनस्ट साथ मैदान मारने के लिए बिल्कुल तयार है हूं इसकी सबसे बड़ी वजा वहां की मिटिंग के वो लोग जिन्होंने अपनी जबान से ये कहा कि महालिफ कैनिडेट जो हैं वो मिटिंग करना चाहते थे लेकिन वो मिटिंग ना कर सके बिकास वहां किसी ने उनको इतनी पर एरटी नहीं दी और एक चीज इनके हलका में और मैंने अबजर्ब की और वो ये कि जब हम जिशानी उनस्टांडर साफ के बेरे पर निक उससे निकले थे मूव किया था हमने तो गाड़ियों की तदाथ इतनी ज़्यादा नहीं थी लेकिन स्टेप बर स्टेप हर जगा इनके साथ है और बाकी इंशाला हम जो भी है आपके साथ शेयर करते जाएंगे अभी मैं आपसे इजाज़े चाहते हूँ जीतनास्रीन आज के तमाम देखी जो भी जो सबकी कंपेन थी उसको देखते हुए अभी इसलाम नगर जो जाना है वो बाकी है लेकिन अब हम जा रहे हैं बिलकुल करीब हैं डेरा चोडरी हाजी यूनस पर इंशाला फिर वहां के बाद हमारी जो भी अपडेट सूंगे हम उनने लोगों का बहुत ही वालहाना एटिट्यूड देखा और जिस मुखबत से अकीदत से उनने चोडरी जिशान यूनस प्रांडा साब का इस्तक्बाल किया अर्डोर की थाप पर फूलों और नोटों के बारिश के साथ वेलकम किया और एक साथ चलने का और 25 में कामयाब करवानी का मकमल अजम दिया तो जिसम मैं आपकी लग पर बड़ी खुश आइंद आज का दिन रहा और मुझे अच्छा लगा कि माशाला से बहुत ज्यादा जो है यूथ आपके साथ शामिल है आप अपने महालफीन को अपने अलाके के लोगों को सब को है कैसा मेसिज दें अपकी कंपेन आपके पूरे अलेक्शन के जितनी बी स्टरगल आपने कि इसको मदन अज़ अज़ अपने करें जैसे आपने देखा कि खिलास लाम नगर में दोल्ता नगर में आज जंड़ा वाला में लोगों का जोस वालवुला फसूशन जो मारा किलास लाम नगर के मेरी माई, मेरी बेहने, मेरे बज़रग, मेरे दोस्त, सारे उदर कठे हुए तो इंशाललह 25 जलाई का फैसला आज किला स्लामनगर के लोगों ने कर दिया मैं अपने लोगों को अपने अलगे की अवाम को एक पगाम देना चाहता हूं कि आप वोट कास्ट करते वकर इस बात का ख्यार रखें, देखें, दोनों कैनिदेट्स का आप मुवादना करें, फिर आप वोट कास्ट करें मैं अपने अवरसीज बाईयों को भी ये कहना चाहता हूं, कि आप अपनी फैमिली को काहल करें, उनको काहल करें कि ऐसे बंदे को वोट कास्ट करें जो आपके वोट का सही हकदार है जो आपका वोट लेके कामजाब हो कि आपकी खिद्मत कर सकता है जो जिसमें तकब्राना कोई अमर नहीं जो अहलाकन आपको इज़र देना चाहता है ऐसे बंदे को वोट करें इंशाला ताला मुझे पूरी उमीद है लोग जिस तरह मुझे से प्यार कर रहें जीद हमारी इंशाला इंशाला हमारी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में तब तक लिए जास चाते हैं अल्ला हाफिज